हेलो फ्रेंड्स, आज आप लोगों को Fiberglass Casting Process दिखाएंगे, पूरा step by step with detail. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Welcome to my arttech page. ये है वैक्स बॉल, ये पॉलिश है, एज ए सेपरेटर इसको यूज करना पड़ेगा। तो इसको पूरा mold पे अच्छा करके इसको लगाना पड़ेगा, ज़्यादा भी नहीं है और कम भी नहीं है, कोई जगह छूट ना जाए, नहीं तो आपका mold, मतलब mold में आपका जो लेयर है ये चिपक जाएगा, ठीक है, और रिलीज होने के लिए आपका बहुत दिक्कत आ जाएगा, mold खराब होने का चांसेस है। तो पूरा अच्छा से इसको लगा दीजिए, ठीक है। ये दो टाइप का लिक्विड है, यहाँ पे resin, कोबाल्ट, फ्रेंच चॉक मिला हुआ है। इसका थिकनेस देखिए थोड़ा गाढ़ा है, है ना। और दूसरा जो है,
मेरा चैनल को आप पसंद करते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और साइड में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि हर वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए।
इसमें सिर्फ resin और कोबाल्ट, तो ये पतला है, तो दो बाल्टी में आपको पहले रेडी करके रखना है। तो पहले हम लोग फर्स्ट लेयर डालेंगे, तो ये थिक लेयर है, ये थिकनेस आपको डिपेंड करेगा फ्रेंच चॉक के ऊपर। तो चलिए इसमें हार्डनर डाल दिया और इसको अच्छा से मिला लीजिए। ये अच्छा से नहीं मिलाएंगे तो ये आपका काम खराब होगा। तो चलिए ये फर्स्ट लेयर स्टार्ट कर दिया। पहले ऐसे डाल भी सकते और उसके ऊपर ब्रोच चलाएंगे तो ठीक है, लेकिन इसमें ध्यान देना पड़ेगा कोई गड्ढा में आपका लॉक ना हो जाए, तो क्या होगा, अंदर तक नहीं जाएगा आपका resin, तो बबल्स आ जाएगा। तो ये आपको ध्यान देना पड़ेगा, तो इसलिए बहुत संभाल के। और थिकनेस भी इसमें आपको ठीक करना पड़ेगा, नहीं तो कहीं पे ज़्यादा मोटा हो जाएगा, कहीं पे पतला हो जाएगा, है ना। तो इसीलिए आपको ये भी ध्यान देना चाहिए, मटेरियल वेस्टेज भी नहीं होना चाहिए आपका। जब आप जब बिजनेस रिलेटेड काम करेंगे तो उसमें प्रॉफिट भी होना चाहिए, मटेरियल भी वेस्टेज हो जाएगा, एक छोटा सा पीस में ज़्यादा मटेरियल खर्चा हो जाएगा तो आपको नुकसान हो जाएगा, तो ये भी देखना पड़ेगा आपको। तो इसीलिए मटेरियल को सही से इस्तेमाल करना चाहिए। तो देखिए फर्स्ट लेयर हो गया, आपको थोड़ा टाइम 10-15 मिनट आपको वेट करना पड़ेगा। ये देखिए हाथ लगा के ये सूख गया। तो चलिए इसमें सेकेंड लेयर नहीं देंगे, इसमें मैट डालेंगे। तो पूरा के पूरा मैट को बिछा दीजिए। यहाँ पे देखिए मैट को मैंने मोड़ के लगा रहा हूँ क्योंकि इसमें जो डेप्थ है, जो डिज़ाइन है, तो अंदर तक हर डिज़ाइन में ये मैट अच्छा से बैठेगा। तो पहले आप पूरा के पूरा जगह आप छोटा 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 टुकड़ा करके आप बिठा दीजिए, कोई जगह छूट ना जाए तो पीस आपका खराब होगा और कहीं पे ज़्यादा भी मैट देना भी नहीं चाहिए। तो पूरा के पूरा एक जो पीस बनेगा उसमें लेवल होगा और एक बैलेंस भी रहेगा, ठीक है ना। तो इसीलिए मैट को सही से आप बिठा लीजिए। अभी क्या मैट बिठाने के लिए जो दूसरा बाल्टी में जो लिक्विड था, ठीक है ना, सिर्फ कोबाल्ट और resin, अभी इसमें हार्डनर ऐड कर दीजिए और अच्छा से इसको घोल लीजिए। और एक साइड से आप पहले ब्रूस से भिगा लीजिए। भिगाने से क्या होगा, तब तक आपका काम आगे भी बढ़ेगा और टाइम भी मिलेगा, क्योंकि ये मैट भीगने के लिए 10-15 सेकेंड टाइम भी लगता है। तो ये देखिए ये कलर चेंज हो रहा है, मतलब आपका भीग गया। और इसमें ध्यान देना पड़ेगा, ये जो सफ़ेद सफ़ेद है ये है बाबल्स, जो गड्ढा है वहाँ तक आपका मैट नहीं जा रहा है। तो अच्छा से ब्रूस लेकर ये दबा दबा के अंदर तक लेकर जाना चाहिए, नहीं तो आपका पीस स्ट्रांग नहीं होगा और अच्छा भी नहीं होगा। फर्स्ट लेयर और सेकंड फर्स्ट लेयर और ये मैट जो लेयर है इसका अंदर में गैप रहेगा और ये आपका मटेरियल ख़राब होगा। तो इसीलिए अच्छा से आपको मैट को बिठाना है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड, ये बहुत ही इजी है, थोड़ा सा हैंडलिंग आप एक दो बार करेंगे तो कोई मुश्किल नहीं है। तो चलिए ये देखिए, इसको रख दीजिए, आधा घंटा रख दीजिए और इसका साइड में जो है एक्स्ट्रा पीस ब्लेड लेकर कटिंग कर दीजिए और आप रिलीज कर सकते हैं, ठीक है।
थैंक यू फ्रेंड्स. मेरा पेज को फॉलो कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरा arttech चैनल पर जाकर सब्सक्राइब बटन प्रेस कर दीजिए और साइड में बेल आइकन में ऑल नोटिफिकेशन पाने के लिए ऑल नोटिफिकेशन क्लिक कर दीजिए और ऑल वीडियोस आप एंजॉय कीजिए मेरा चैनल पर। Thank you.